नवस्कार आप देख रहे हैं राजपट टीवी और मैं हूँ आपके साथ सपना ठाक और फ्रुक करेंगे बड़ी खबरों की और खबर लखनु से चो आहाज़ादी के अमरित मोचसप पर हर घर तिरंगा अभियान के तैति हुआ मोचा द्वारा बुद्वेर को दुफार बारा बजे चौपाट या चौराही से आच्वार नरेंदर देव वार्ड तक वाहन तिरंगा रैली निकाली के इस रैली वार्ड के चौपट या चौराही से आच्वार नरेंदर देव वार्ड में जाकर समाप थुई तिरंगा रैली के माधियम से एक शेत्र के लोगों को जागरुकता का संदेश दिया गया इस संदेश में इस दौरान पश्चिम विधानसवा पोर प्रत्याश्वी अंजुनी श्रिवास अवज शेत्रिय उपाध्यक्ष राजीव मिश्रा पश्चिम मंडल चौर के मंडल अध्यक्ष विरेंदर सिंग मंडल उपाध्यक्ष समेत कई लोग इसमें शामिल थे थाना सुरावन शेत्र में फर्स्ट अबलिक सेकंड आउगस्ट की रात में जुड़ापूर दांदो गाउं में एक दमपत्ती पेवार किया गया था जूटपाट की घटना को अंजाम देने के उद्देश से और उसमें जो पुरुष सदस्टे घर के उनकी मृत्यू हो गई थी और जो उनकी पत्नी थी वो घैल थी जिनकी कुछ दिनों बाद दौराने इलाज उनकी मृत्यू हो गई थी ताब जानकारी पे तद्काल पुलिस टीम मौके पे पहुँची अग्याद के विरुद अभयोग पंजकित हुआ था इस घटना के नावरण में कई टीमें घटित हुई उन्होंने विभिन आयामो पर इस पे काम किया और इसमें पुलिस टीम को सफलता मिली है और इस घटन को अंजाम देने में तीन सदस्य थे जिसमें लवकुश पासी इसके साथ ज्यांचंद तथा उमेश और मोटू ये दोनों भी जन्पत को शांबी के रहने वाले थे रोटरी क्लब के प्रेजिडेंट का च्यान वाज उसमें मुख्य अतिती के रूप में पूर्व डिप्टी सीम दिनेश कुमार शर्मा लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि ये बहुत संदर कारिक्रम था उनके अधिकारियों पदा अधिकारियों और अधिक्षों का परि सर ये हमारे हां हर साल एक प्रेसिजन बजलते हैं दूसरे आते हैं अभी पिछले साल के जो थे वो गिरी जी थे जैस गिरी जी और इस बार मैं हूँ और अब सारक वो है हम हमारी टीम पुरा दाम करेंगी आट आगे किस तरह से अधिक हम लोग का मेरा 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 फोकस है वेक्षारों पर और तूकि अगर आप लोग देख रहेंगों इधर लगता तेंपरेच्छर बढ़ता ही जा रहा है और वजह यही है कि पेड़ नहीं है गर्मी बहुत बढ़ रही है तो मेरा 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 डिप्टी सीएम बुजेश्व पाठक ने कल्यान सेंग कैंसर संस्थान का रोचक निरिक्षण क्या डिप्टी सीयम के निरिक्षण के दौरान कैंसर संस्थान हरकम वज़कर जल्दी 200 बैट पर कैंसर मरीजों की भर्ति के उनोंने निर्देश दिये डिप्रिसीम ने वॉर्ट से लेकार OPD तक का ज्वाइजा लिया भरती मरीजों से भी बात्चित करके स्वास्त सेवाओं की ज्रानकारी ली अपन मुखे सचफ चिकित सा सिक्षा को डॉक्टर करमच्यारियों के साथ दूसरे संस्थानों को जुटाने के भी निर्देश दिये गए माननी प्रदानमंत्री जी का जो आवहन था करोना के समय भी जो आवहन था के लोग करोना कर्फ्यू का पालन करेंगे लोगों ने माना प्रदारमंती समय समय पर जो आवहन करते हैं उसके प्रभाव जीतता है आजादी के अम्रत महस्वा में उन्होंने हर घर में तिरंगा लगे ये चाती, दर्म, सम्रदाय, छेत्र और दलों के दलदल से उपर उठके एक राष्टी एक ताका सबसे बड़ा संखनाद है और अब हर घर से तिरंगा निकलेगा, हर घर से आजादी का ताराना निकलेगा, अब हर घर से अबजल निकले वाला जो उद्गोश है वो नहीं, अब हर घर में राष्टी एक ता और शमनवे का संखना दोगा अब हर घर से अफसल निकलेगा, अब रोधवेश नहीं है, अब हर घर में राष्टी एक ताका शंखना दोगा मोहरम के जुरूस में भी तिरंगा दिखा है, आजादी के 75 वे महोटसब में हर घर तिरंगा दिख रहा है लगनो कानपूर एक्स्प्रिस वे पे बनती हुई शुरुआत हुई है, एक्स्प्रिस वे की जवापे भायत्रे राष्ट्रे राजमार प्राधी करण एन एच एई आई ने शुरू की अतिक्रमन हटानी की कारवाई, कानपूर रोड इस्थेत शांती नगर से स्कूटर इ शुरू कर दिया है, अभी शुरुआत में एन एच एई अपनी जमीन की सीमा पर मौजुदा थी क्रमन हटाने में चुड़ा है, वह एक कानपूर रोड हाईवे पर स्कूटर इंडिया के आसपास करवाई चल रही है, सुहेल देव भारतिय समाज पार्टी के अध्याक्ष ह उंप्रकाश राजबर ने बिहार में नितिश कुमार की नई सरकार से ज्राती जनगर्ना की मांग उठाई है, बतादे कि उंप्रकाश राजबर ने मांग की है कि जेटियो और जेटियो और कॉंग्रेस ज्राती जनगर्ना में बीजेपी को बादख बताते थे, अब इन सभ पार्टियों की सरकार है तो उन्हें जाते जन्गर्ण ना करानी चाहिए। गर्णा नहीं करनी दे रही है अब तो आप स्वतंत्र हो गए हैं एक तरफ जदियों राजत कांग्रेस और लिट की सरकार है तो हम तो मानिक तेजस्वी यादोजी जो डिप्टी चीप मिनिस्टर भिहाड और चीप मिनिस्टर मानि नितीश जीसे कहूंगा कि अब तो आप लोग स्वतंत्र हैं थाना बाजार खाला में अमरत महोत्सव के अफसर पर ब्रिहद साफसफाई की गई टीसीपी वेस्ट और एडीसीपी चिरंजीव नात सिन्ना के आद्याइश पर परीसर में साफसफाई की गई एडीसीपी बाजार खाला के नित्वित में इंस्पेक्टर बाजार खाला विनोधी आदव ने खुद इसके साथ कोतवाली परिसर में साफसफाई करवाई महिला है डेक्स पिंक बूत की भी साफसफाई करवाई गई थी वह अगली ख़वर प्रियागराश से है जो देश की आजादी की 75 वी वर्षगाट के मौके पर पूरी देश में आजादी कामरत महोच सब मनाय चारा है प्रियागराश विकास प्राधी करण के उपाधिय अर्विन सिंग चौहान की ओर से ये तिरंगा यात्रों निकालेगी बत और तिरंगा यात्रों में मुक्यती थी कैबिनेट पंधरी नंद गोपाल गुपता नंदी भी शामिल हुए उन्होंने कहा कि 130 करोड भारतवासी हर गर तिरंगा अभियान को मना रहे हैं ये अभियान अब एक जण आंदोलन बन चुका है इसे राश्ट्री पर्व को हिंदो मुस्लिम सिख और इस साई सभी लोग मिलजूल कर मना रहे हैं मैं अगले खबर में संगम नगरी प्रियागराज से है जोहाँ प्रियागराज यमनापार के सोराओ थाने शेत्र में घर के अंदर चोरी करने को से अभियुक्तों ने सोते समय पति-पत्नी की हत्या करने वाले दो अपरादी कुछी दिन के अंदर बेमौत मारे गए जुनक मनजनपूर कोशामबी निवासी लवकुषपासी को गिरफतार किया तो पूश्टाश में पता चुड़ा की चोरी और कतल के उनके साथ शामिर कोशामबी के ग्यान चुंदर पासी उर्फ ग्यान सिंग और उमेश उर्फ मोटू पासी की पिछले कुछ दिनों पहले ही मौत हो गई है थाना सुरावन शेत्र में फर्स्ट अब्लिक सेकंड ऑगस्ट की रात में जुड़ापूर दांदो गाउं में एक दमपत्ती पेवार किया गया था जूटपाट की घटना को अंजाम देने के उद्देश से और उसमें जो पुरुष सदस्टे घर के उनकी मृत्यू हो गई थी और जो उनकी पत्नी थी वो घैल थी जिनकी कुछ दिनों बाद दौराने इलाज उनकी मृत्यू हो गई थी ताब जानकारी पे तद्काल पुलिस टीम मौके पे पहुँची अग्याद के विरुद अभयोग पंचकित हुआ था इस घटना के नावरण में कई टीमें गठी थुई उन्होंने विभिन आयामो पर इस पे काम किया और इसमें पुलिस टीम को सफलता मिली है और इस घटन को अंजाम देने में तीन सदस्य थे जिसमें लवकुषपासी इसके साथ ज्यांचंद तथा उमेश और मोटू ये दोनों भी जनपत कौशांबी के रनने वाले थे तो इसी तरीके की तमाम बड़ी खबरों से जुड़ने के लिए देखते रहे ये राजपर टीवी सबसे पहले भारत